पियम मोदी ने राहुल गांधी से कहां हम आपके आखों में आखे कैसे डाल सकते हैं और कई ही बड़ी बाते प्रदन मंद्री नरेंद्रा मोदी ने शुक्रवार को लोगसभा में विपक्ष दलों पर जोरदार हमला बोला है उन्होंने कॉंग्रेस पर निशाना साते हुए कहा है कि कॉंग्रेस जनता से कट गई है और जो दल कॉंग्रेस के साथ है वे भी डूबने वाले हैं मोदी लोग सवाम में सरकार के खिलाब लाए गए अविश्वास प्रस्ताव के दौरान परिचर्चा में हिस्सा लेते हुए विपक्षे के सवालों का जवाब दे रहे थे प्रदान मंत्रे ने कहा के केंडर में 30 साल के बाद पूर्ण बहुमत की सरकार बनी है लेकिन विपक्ष में शामिल दल सरकार के खिलाब बहुमत जुटाने में विफल होने को लेकर आश्वर्स तो होने के बावजुद सरकार गिराने की कोशिश में जुटे हुए हैं मोदी ने शायरी के जरीय विपक्ष पर निशाना साधा और कहां मांजी न रहे बल न कहें में हवाई एक अश्टी बर जर जर ये कैसा है सफर उन्होंने कहा कि मेरे बारे में कहा गया है कि प्रदानमंत्री को संसद में बोलने दिया जाये तो वो 15 मिनट भी नहीं बोल पाएंगे लेकिन मैं खड़ा हूँ और 4 साल के अपने काम के बल पर अड़ा भी हूँ पीम मोदी ने 2024 में विपक्षो को विश्वास प्रस्ताव लाने की बात कहकर ये संदेज देने का प्रयाज भी किया है कि 2019 के लोग सभा चुनाव को लेकर राजक को कोई भी चिंता नहीं है लगभग देड़ घंटे के अपने इस भाशन में प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विपक्षद्वारा लगाये गए तमाम आरोपों का बिंदुवार जवाब दिया है